शाम सात बजे राजभवन जाएंगे Nitish Kumar, इस्तीफा देकर नई सरकार बनाने का दावा पेश करेंगे, सूत्र बता रहे हैं। और बड़ी खबर यह भी है कि कल भी खुला रहेगा राजभवन और सचिवालय। आसिफ जी, अब कोई डाउट नहीं रह गया, कोई शंका नहीं रह गई है।
देखिए, शंका बिल्कुल नहीं है विशाल, क्योंकि साफ तौर पे है कि पहले वो RJD के साथ, अब वो BJP के साथ, पहले वो फिर BJP के साथ थे, फिर वो RJD के साथ थे, फिर अब BJP के साथ जाने वाले हैं। देखिए, मैं Nitish Kumar को कहने से पहले पूरी राजनीति को समझने की कोशिश कर रहा हूं और आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए, आप जरा सोचिए, चिराग पासवान का बयान, चिराग पासवान कह रहे हैं कि अभी तक तो ये तय ही नहीं हो पाया है कि वो Nitish Kumar किधर आ रहे हैं। अमित शाह और जेपी नड्डा से जो उनकी मुलाकात की तस्वीरें आ रही हैं, बहुत ही कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं चिराग पासवान। लेकिन ये बात चिराग पासवान को भी पता है कि जो सामने बैठा हुआ शख्स है उसको ऐसे ही भारत की राजनीति का चाणक्य नहीं कहा जाता है। अमित शाह हर बात को समझते हुए, जानते हुए, और वो किस तरीके से उसको आगे बढ़ाना चाहते हैं ये भी समझ लीजिए। पूरी घटनाक्रम के पीछे दो बड़े राजनीतिक मायने हैं, उसको समझना होगा। 40 सीटें लोकसभा की हैं, क्योंकि अब विशाल जो भी चीजें जोड़ी जाएंगी वो सब कुछ लोकसभा से जोड़कर देखा जाएगा। अंकगणित को समझना होगा कि आखिर अंकगणित क्या होने वाला है। 40 सीटें लोकसभा की हैं, जिसमें RJD के पास आज के डेट में एक भी सांसद नहीं है। यह कितना दिलचस्प है आप समझिए। लेकिन कहीं ना कहीं से BJP को यह बात बेहतर मालूम थी कि अगर RJD, JDU और कांग्रेस तीनों मिलकर इकट्ठा होकर मजबूती से अगर लोकसभा चुनाव लड़ेंगे तो उनके कम से कम 17 सांसदों की वापसी पर संदेह बड़ा हो जाएगा। इसीलिए ये तमाम कोशिशें की गई कि गठबंधन में तफरका पैदा हो।